नमस्कार मैं हूँ नंदिनी शुक्लाग अक्टर अभिशेक बच्चन और अश्वरिया राई की जोड़ी बॉलिवूट की सबसे सुन्दर जोड़ियों में से एक है इन दोनों के फैंस इने एक आदर्श जोड़ी भी मानते हैं अभिशेक बच्चन और अभिशेक बच्चन को अकसर एक दूसरे के साथ भी देखा जाता है और बहुत से बार अभिशेक अपने इंचरव्यू के दोरान एक दूसरे की तारिफ करते हुए भी नज़र आते हैं अभिशेक और एश्वरिया राई नहीं साल 2007 में शादी की थी और उनकी ये शादी 2007 की सबसे ज़्यादा चर्चाओ में रही शादियों में से एक लेकिन आज आज आप सब ही को हमें कैसी बात बताने जा रहे हैं जिसे जानकर शायद आपके होश उट जाएंगे 2007 में अभिशेक बच्चन और एश्वरिया राई की शादी के बाद जानवी कपूर नाम की एक मॉडल ने काफी बड़ी कॉंट्रोवर्सी खड़ी कर दी थी उन्होंने इस बात का दावा किया था कि अभिशेक बच्चन ने उनके साथ धोगा किया है और वो अभिशेक से पहल ही शादी कर चुकी है मॉडल जानवी कपूर द्वारा लगाए गई ये सभी आरोप हर जगा ज़चा में थे रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा बताया जाता है कि जानवी कपूर ने अभिशेक बच्चन के खिलाफ कोट में केस करनी की भी कोशिश की थी लेकिन किसी भी तरह सबूत ना होने की कारण मुंबाई पुलिस ने इस केस को लेने से मना कर दिया था जानवी ने अभिशेक बच्चन के साथ उनकी फिल्म दस में भी काम किया था और उनकी अभिशेक पर लगाए गए इल्जामों को सभी लोगों ने एक पब्लिसिटी स्टन का नाम दिया था आगे बढ़ते हुए जानवी ने अभिशेक बच्चन के घर प्रतीक्षा के बाहर खड़े होकर अपनी नस काट कर आतमत्या करने की कोशिश भी और वो दिखाना चाहती थी कि वो अभिशेक से बहुत प्यार करती है उनकी नस काट लेने पर उन्हें पडोस के एक अस्पद साल में ले जाए गया था उन्होंने अश्वर्या राय पर अभिशेक को उनसे चुरा लेने का आरोग भी लगाया था जानवी के द्वारा की गई इस कोशिश के बाद जुहू पुलिस के द्वारा उन पर सुसाइड अटेंप्ट के लिए कारवाही की गई जिसके बाद वो अब भाला की बॉलिवुड से गायब होगी है इस वीडियो में फिलाल इतना ही हमारे यूट्यूब चानल न्यूस्टेट उत्रदेश उत्राखंट पर तमाम विश्यों पर वीडियोस हैं और भी लेटेस जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट न्यूसनेशन टीवी. पर विजिट कर सकते हैं जाते जाते हमारे वीडियोस को लाइक करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हर न्यूस अपडेट सबसे पहले आप तक पहुचे